यदि व्यक्ति इन चीज़ों को अनदेखा करे तो बीमारियां आना स्वाभाविक है। जिन व्यक्तियों को लंबे समय से कब्ज हो उनके फेफड़ों में एकाएक श्वास रोग या कोई अन्य रोग पैदा हो जाएगा। यदि किसी व्यक्ति को नमूनिया वगैरह, फेफड़ों से संबंधित कोई रोग हो, श्वास रोग, नमूनिया वगैरह, तो एकाएक वो रोग कब्ज में भी बदल जाएगा। जब भी पेट में कब्ज की समस्या बढ़ेगी तो वायु बढ़ेगी शरीर में, और वायु का जब लगातार दबाव हमारे हृदय पर आएगा तो हृदय पर भी पीड़ा उत्पन्न होगी और हृदय के रोग भी बढ़ेंगे। नमस्कार साथियों, वंदे मातरम। आज का जो विषय है वो विषय है कि लोग क्यों बीमार पड़ रहे हैं, क्यों बार-बार बीमारियां लगातार बढ़ती जा रही हैं और लोग Ayurveda की तरफ भी आ रहे हैं, नेचुरल लाइफस्टाइल की ओर भी आ रहे हैं और फिर भी बीमारियां कम होने का नाम नहीं ले रही, क्यों रोजाना हॉस्पिटल बढ़ते ही जा रहे हैं। इसका जो मुख्य विषय जो समझ आया, जो ऋषियों ने बताया हमें, वो है ऋतुचर्या। अगर हम दिनचर्या को भी अच्छा रख लें, अपने भोजन को भी खूब पौष्टिक बनाने का प्रयास कर लें, लेकिन जब तक आप इस जठर को ऋतुचर्या को नहीं समझेंगे, जितनी हमारी ऋतुचर्या डिजाइन हुई है, वो ग्रीष्म ऋतु हो, वो वर्षा ऋतु हो, वो सर्द ऋतु हो, वो हेमंत ऋतु हो, जो ये छह के छह हमारी ऋतुएं आई हैं, इसमें शिशिर और वसंत ऋतु भी शामिल है। ये जो ऋतुएं बन, बनी हैं, जो मौसम बदलता है, उस मौसम में हमारे जो जठर है, जो पाचन अग्नि है, जिसको जठर का नाम दिया गया है, वो बदलती रहती है। जब बाहर का मौसम जितना अधिक ठंडा होगा तो अंदर की जठर उतनी ही अधिक प्रज्वलित रहेगी और बाहर जितना हुमस होगा उतनी ही जठर कमजोर रहती है। तो जब जठर बहुत अच्छी हो, जैसे ठंड का मौसम, जब जठर बहुत अच्छी हो तो आपको भारी भरकम भोजन करना पड़ता है, जैसे गोंद के लड्डू, गाजर पाक, मावा। और जब आपकी जठर सबसे हल्की होती है उस समय पर आपका भोजन उतना ही हल्का हो जाएगा। जैसे कि नमी का मौसम, जैसे कि बोलने की सावन का महीना, जिसमें जठर सबसे हल्की होती है तो उसमें दूध भी पीना निषेध हो जाता है। जब आपकी जठर जैसी है वैसा यदि आपने उसके अनुरूप भोजन किया तो, तो आप स्वस्थ रहेंगे और अन्यथा हमारे बीमार होने के चांसेस अधिक हो जाएंगे। तो ऐसा ना हो, उसके लिए आज हम हेमंत ऋतु के ऊपर चर्चा करेंगे। हेमंत ऋतु जिसके अंदर दो महीने आते हैं, माघ शीर्ष, माघ शीर्ष बोलते हैं, और दूसरा है पौष, पौ महीना। इन दो महीने में जीरा और धनिया खाना बिल्कुल निषेध बताया गया है। हल्का भोजन जिसमें जिसमें वजन कम हो, ऐसा भोजन ना खाया जाए तो उचित रहेगा। दूसरा, ठंड के कारण धनिये को वैसे भी निषेध किया गया है। यदि व्यक्ति इन चीजों को अनदेखा करे तो बीमारियां आना स्वाभाविक है। धनिया अपने आप में एक नेचुरल डाइट है, अगर उसको आप न्यूट्रिशन वैल्यू के हिसाब से देखेंगे तो खाने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन ऋतु के अनुरूप यदि आप जाएंगे तो वो निषेध है। इस मौसम में मुख्यतः जो रोग आते हैं वो कफ और वात से मिलकर के श्लेष्मक और वात, वातज रोग आते हैं। श्लेष्मक मीन्स कफ, कफ और वायु के मिले हुए रोग। तो कफ और वायु का जहां जहां पर स्थान है वहां वहां पर वो उसे अधिक प्रभावित करेगा। तो कफ और वायु का अधिक प्रभाव है हमारी बड़ी आंत में, तो बड़ी आंत लोगों में इस समय पर कब्ज रहने की समस्याएं लगभग बढ़ जाएंगे। दूसरा, जब कब्ज रहती रहेगी, दूसरा स्थान है हमारे फेफड़ों में। बड़ी आंत और फेफड़े आपस में जुड़े हुए हैं, मतलब जिन व्यक्तियों को लंबे समय से कब्ज हो उनके फेफड़ों में का एक श्वास रोग या कोई अन्य रोग पैदा हो जाएगा। यदि किसी व्यक्ति को नमूनिया वगैरह, फेफड़ों से संबंधित कोई रोग हो, श्वास रोग, नमूनिया वगैरह, तो एक का एक वो रोग कब्ज में भी बदल जाएगा। ये आपस में कनेक्टेड है। तो फेफड़ों से संबंधित रोग, श्वास, दमा वगैरह इस मौसम में कुछ हद तक बढ़ जाएंगे। इसके साथ क्योंकि फेफड़ों के पास में हमारा हृदय भी है, जब भी पेट में कब्ज की समस्या बढ़ेगी तो वायु बढ़ेगी शरीर में, और वायु का जब लगातार दबाव हमारे हृदय पर आएगा तो हृदय पर भी पीड़ा उत्पन्न होगी और हृदय के रोग भी बढ़ेंगे। जिस व्यक्ति का पेट अच्छे साफ होता है उस व्यक्ति में श्वास रोग और हृदय रोग होने की संभावना लगभग खत्म सी हो जाती है। ऐसा व्यक्ति जो सूर्योदय से पूर्व उठता है उस व्यक्ति में कब्ज होने की समस्या भी खत्म हो जाती है। और क्या करें इस ऋतु में, और क्या करना चाहिए आपको? इस ऋतु में ऊनी वस्त्र धारण करने चाहिए, गर्म वस्त्र धारण करने चाहिए, ठंडी हवा में नहीं घूमना चाहिए, ठंड से बचना चाहिए। वो सब हम नॉर्मली करते हैं। क्या खाना चाहिए आपको इस समय पर? गरिष्ठ से गरिष्ठ भोजन जिसमें तेल और घी भरपूर हो, चिकनाई भरपूर हो, क्योंकि इस समय पर आपकी जठर बढ़ी हुई होगी और जब भी अग्नि बढ़ी हुई होती है तो उसको अधिक से अधिक आहार या अधिक से अधिक तेलीय चीजों की, चिकनाई की आवश्यकता पड़ती है ताकि उसको पर्याप्त जो सामग्री चाहिए वो उसे मिलती रहे। अन्यथा अब किसी व्यक्ति की जठर बढ़ी हुई है और वो भोजन कर रहा है उस जठर से कम, जितना उसको चाहिए उससे कम, या चिकनाई नहीं दे रहा, तो आप देखिए एक का एक लोगों के सर में डैंड्रफ की शिकायत बढ़ने लग जाएगी। दूसरा, स्किन ड्राई होने लग जाएगी, क्योंकि जो जो वैल्यू, न्यूट्रिशन वैल्यू या जो जो भी पोषण चाहिए था वो पोषण पूरा नहीं हो पाया, और वो जो पोषण पूरा नहीं हो पाया तो वो जो जठर है वो शरीर से उस पोषण को खींचती है। इसको आप उपवास से समझिए कि जब व्यक्ति उपवास करता है तो कुछ समय के लिए तो उसे भूख लगती है और एकाएक कुछ समय पश्चात, कुछ क्षण बाद उसका जो भूख है वो शांत होती चली जाती है। उसका जो मुख्य कारण है वो यही है कि जठर जब प्रज्वलित हुई उस समय पर यदि उसको भोजन मिल गया तो ठीक है, अन्यथा वो शरीर से शरीर से अपने भोजन को ग्रहण करके मतलब अपनी आवश्यकताओं को पूर्ति करती है। तो यदि आ, हमें सर्दी के मौसम में अपनी स्किन को ड्राई होने से बचाना है तो अधिक से अधिक तेलीय चीज़ों का, गरिष्ठ चीज़ों का अधिक से अधिक जो है मीठे पकवानों का हमें सेवन करना चाहिए, क्योंकि यही मौसम है जो शरीर को मतलब ग्रोथ देता है। इस समय पर हमारा वेट भी बढ़ेगा, इस समय पर हमारी ऊर्जा भी बढ़ती है। इस समय पर शरीर में जो खाएंगे वो लगेगा। और सबसे हल्का मौसम जो मैंने कहा कि बारिश का मौसम, उसमें जितना हल्का खाएंगे उतना अच्छा, और इसमें जितना हल्का खाएंगे उतना नुकसान है। मतलब इस समय पर हल्की चीजें आपको सेवन नहीं करनी है। इसमें यदि एक चीज और ऐड करूं मैं आपके के साथ कि हमारी माताएं बड़ी वैज्ञानिक हैं, बहुत अच्छे से उन्होंने आ, उनको पता नहीं, लेकिन पीढ़ी दर पीढ़ी जो ज्ञान हमारा चलता आया वो ज्ञान इतना सुंदर है कि जीरे और धनिये को हटा दिया गया। और क्योंकि ठंड का मौसम है तो राई जो कि गर्म होती है, तो इस समय जब हम गाजर का रायता बनाते हैं सर्दियों में तो उसके अंदर राई का प्रयोग करने लगते हैं। इस समय पर राई खाना विशेष लाभकारी हो जाता है। और इससे अपोजिट यदि हम गर्मियों में जाएं तो हमारे लिए जीरा रायते के अंदर या अन्य सब्जियों में जीरा विशेष लाभकारी हो जाता है जब आपके पेट में इन्फेक्शन वगैरह पैदा होता है। तो ये जो चीजें हमारे पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही है या ऋतुओं में जो हमारे त्योहार डिजाइन हुए हैं, वो सारे के सारे त्योहार अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग त्योहार मनाए जाते हैं। पंजाब में वैसाखी मनाई जाएगी, वो अधिक महत्वपूर्ण हो जाएगी, लेकिन हरियाणा में होली, उससे पहले जो होली आती है वो अधिक महत्वपूर्ण हो जाएगी। दीपावली हमारे लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन जो यदि मैं बिहार में जाऊं तो वहाँ पर छठ पूजा अधिक महत्वपूर्ण हो जाएगी। वो उस बदलते हुए समय के साथ, उस मौसम के बदलाव के साथ एक विशेष त्योहार को डिजाइन किया गया है और उस विशेष त्योहार पर विशेष पकवानों को डिजाइन किया गया है और उन पकवानों का उस ऋतु में यदि व्यक्ति सेवन करता है तो वो निरोगी रहने के बहुत अधिक नज़दीक पहुंच जाता है, उस आ, उसके बीमार होने की चांसेस लगभग समाप्त हो जाते हैं। तो यदि हम इस भारतीय सभ्यता को, कैलेंडर को समझ लें, इस ऋतुचर्या दिनचर्या को फॉलो कर लें, तो हम सब आरोग्य की ओर बढ़ेंगे। इसी शुभकामना के साथ कि आप सब आरोग्य और निरोगी रहें। इसी साथ जय हिंद, जय भारत।